Hello guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको Human heart के स्ट्रक्चर के बारे में और Human heart काम कैसे करता है यानी कि उसके function के बारे में समझाऊंगी। और मैं आपको इतनी आसान तरीके से समझाऊंगी कि आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Human heart की कुछ बेसिक जानकारी के साथ। तो स्टूडेंट देखो होता क्या है, जो Human heart होता है उसके पास चार चैम्बर होते हैं। दो चैम्बर ऊपर होता है और दो चैम्बर नीचे होता है। ऊपर वाले चैम्बर को हम आर्ट्रियम कहते हैं और नीचे वाले चैम्बर को हम वेंट्रिकल कहते हैं। मैं अभी यहाँ पे खड़ी हूँ, ये मेरा लेफ्ट साइड है और ये मेरा राइट साइड है। देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड है। ऊपर के चैम्बर को क्या कहते हैं, आर्ट्रियम। तो ये क्योंकि लेफ्ट साइड है तो ये क्या हो गया, लेफ्ट आर्ट्रियम, और ये राइट साइड है तो क्या हो गया, राइट आर्ट्रियम। नीचे के चैम्बर्स को हम क्या कहते हैं, वेंट्रिकल्स। ये क्या है, लेफ्ट, तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल्स। ये क्या है, राइट, तो क्या हो जाएगा, राइट वेंट्रिकल्स। ये इतनी बात समझ में आई, बिल्कुल रट लो इसको। ऊपर के चैम्बर को हम कहते हैं आर्ट्रियम और नीचे के चैम्बर को हम कहते हैं वेंट्रिकल्स। ठीक है, अब देखो Human heart होता कहाँ है ये समझते हैं। हमको पता है लंग्स हमारा होता है चेस्ट साइड पे, तो वहाँ पे जो हार्ट होता है वो दोनों लंग्स के बीच में होता है और हल्का सा लेफ्ट साइड झुका हुआ होता है, टिल्टेड होता है। इसीलिए हम कहते हैं कि हार्ट कहाँ होता है, लेफ्ट साइड में, दोनों लंग्स के बिल्कुल बीच में होता है और लेफ्ट साइड में हल्का सा टिल्टेड होता है। तो ये हमारी हो गई जो Human heart की आखिर बॉडी में रहता कहाँ है। ठीक है, अब देखो जो Human heart का वेट होता है वो मेल में 250 से 340 ग्राम के बीच का होता है और फीमेल में 230 ग्राम से 280 ग्राम के बीच में होता है। और साइज़ अप्रॉक्सीमेटली मैं बोलूँ तो एक इंसान का जो दिल होता है, हार्ट जो होता है, वो उसकी एक फिस्ट के बराबर होता है। जितनी बड़ी आपकी फिस्ट होती है उतना ही बड़ा आपका हार्ट होता है। यहाँ तक बात समझ में आई। ये कुछ बेसिक जानकारी थी। अब हम ये पढ़ते हैं कि Human heart काम कैसे करता है। तो देखो आप सबको पता है कि जो Human heart है या फिर जो हार्ट है वो एक पंपिंग ऑर्गन है, यानी हार्ट का मेन function क्या है, ब्लड को पंप करना। ब्लड को पंप क्यों करना होता है, क्योंकि पूरी बॉडी में उसको पहुंचाना होता है, इसीलिए हार्ट क्या करता है, ब्लड को पंप करता है। तो यानी कि मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि heart is a pumping organ. Heart क्या है, एक पंपिंग ऑर्गन है जो कि बॉडी ब्लड को पंप करके पूरी बॉडी में पहुंचाता है। चलो अब हम पढ़ते हैं सबसे पहले फर्स्ट प्रोसेस क्या होगा। ठीक है, तो देखो फर्स्ट प्रोसेस क्या होता है कि हमने ऑक्सीजन इनहेल किया, ऑक्सीजन कहाँ गया, लंग्स के पास गया। ठीक है, अभी लंग्स क्या करेगा, ऑक्सीजन वाला ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू आएगा, यानी कि ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। पहले स्टेप में क्या होगा, ऑक्सीजन वाला ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू हमारे राइट आर्ट्रियम में आएगा। ठीक है, ये पल्मोनरी वेन है, जहाँ कहीं भी पल्मोनरी शब्द लिखा हुआ होता है उसका मतलब उसका कहीं ना कहीं कनेक्शन हमारे लंग से होता है। तो पल्मोनरी वेन से कौन सा आया, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजन वाला ब्लड आया। कहाँ पे आया, हमारे लेफ्ट आर्ट्रियम में। एक बात मैं और बताऊं, आर्ट्रियम का काम ब्लड को रिसीव करना होता है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, देखो जो हमारी आर्ट्रियम होती है, आर्ट्रियम में ब्लड रिसीव होता है और वेंट्रिकल्स ब्लड को सेंड करती है। आर्ट्रियम क्या करती है, ब्लड को रिसीव करती है, और वेंट्रिकल्स क्या करती है, ब्लड को सेंड करती है लंग्स में भी और पूरी बॉडी में भी। ठीक है, अब ध्यान समझो, पहले प्रोसेस में क्या हुआ कि पल्मोनरी वेन जो कि किससे जुड़ी हुई है, लंग्स से, वहाँ से ऑक्सीजन वाला ब्लड आता है और वो हमारे कहाँ आता है, लेफ्ट आर्ट्रियम में। लेफ्ट आर्ट्रियम में आने के बाद देखो यहाँ से ब्लड आया पल्मोनरी वेन से होते हुए लेफ्ट आर्ट्रियम में। लेफ्ट आर्ट्रियम के बाद ब्लड कहाँ पे आया, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट आर्ट्रियम के बाद ब्लड कहाँ आया, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब जो हमारा ये वेंट्रिकल है, ठीक है, मैंने भी कहा था जो वेंट्रिकल है वो क्या करता है, ब्लड को सेंड करता है। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा जो ऑक्सीजन वाला ब्लड है वो इस रास्ते होते, देखो ऐसे ऐसे होते हैं, इसे हम कहते हैं एओर्टा। क्या कहते हैं इसको हम, एओर्टा। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मैं इस पर स्टार मार्क बना देती हूँ। इधर देखो, लेफ्ट आर्ट्रियम में ऑक्सीजन वाला ब्लड आया, वहाँ से ब्लड कहाँ पे गया, लेफ्ट वेंट्रिकल्स में गया। लेफ्ट वेंट्रिकल से ये, इसे हम क्या कहते हैं, एओर्टा। ये हमारा क्या है, एओर्टा। यहाँ से ब्लड आया, ये भी बहुत सारी हमारी आर्टरीज है जो इससे जुड़ी हुई हैं, और इससे जो ऑक्सीजन वाला ब्लड है वो हमारी पूरी बॉडी में पहुंच गया। बहुत ही सिंपल, बिल्कुल भी कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। देखो हुआ क्या, पल्मोनरी वेन से ऑक्सीजन वाला ब्लड आया लेफ्ट आर्ट्रियम में। लेफ्ट आर्ट्रियम में आने के बाद ब्लड कहाँ पे आया, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल के बाद ब्लड एओर्टा से होते हुए हमारी पूरी बॉडी में ऑक्सीजन वाला ब्लड पहुँच गया। अब देखो क्या होगा, अब पूरी बॉडी में ब्लड पहुंच गया और उस ब्लड में क्या है, ऑक्सीजन है। तो अब पूरी बॉडी क्या करेगी, उस ऑक्सीजन को यूज़ करेगी फॉर रेस्पिरेशन। हम ऑक्सीजन का काम क्या होता है, रेस्पिरेशन करते हैं ना हम एनर्जी के लिए। तो अब वो जो ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन मिला हुआ है उसे पूरी बॉडी यूज़ कर लेगी। यूज़ जब करेगी तो रेस्पिरेशन का प्रोसेस होगा, और रेस्पिरेशन के दौरान जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह रिलीज़ होता है, वो भी ब्लड के साथ वापस आता है। तो अभी तक हमने सिर्फ कितना पढ़ा है कि ब्लड जो ऑक्सीजन वाला ब्लड था वो एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में पहुंच गया। पूरी बॉडी ने क्या किया, ऑक्सीजन को यूज़ कर लिया, यानी कि रेस्पिरेशन का प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। जो भी उसका वेस्ट प्रोडक्ट है वो ब्लड के रास्ते वापस आ रहा है। अब देखो क्या होगा, एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी ने ब्लड को यूज़ कर लिया। अब देखो आपको ये दिख रहा होगा, इसे हम कहते हैं इंफीरियर वेना कैवा। इसे हम क्या कहते हैं? इंफीरियर वेना कैवा। और इसे हम कहते हैं सुपीरियर वेना कैवा। दो चीज़ हैं, एक है इंफीरियर वेना कैवा और एक है सुपीरियर वेना कैवा। कि अब पूरी बॉडी ने ऑक्सीजन वाला ब्लड यूज़ कर लिया है, तो जो नीचे वाला हिस्सा है हमारी बॉडी का, वहाँ से ब्लड जो वापस आएगा वो किस रास्ते से आता है? इंफीरियर वेना कैवा से। कहाँ से आता है? इंफीरियर वेना कैवा के थ्रू आता है, जो नीचे वाली बॉडी का हिस्सा होता है। और सुपीरियर वेना कैवा जो हमारा ये हेड वगैरह है, यहाँ भी तो ब्लड जाता है ना, तो यहाँ से जो ब्लड वापस आता है, यानी कि ऑक्सीजन तो यूज़ हो गया, जो उसके बाद वाला ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कि इंफीरियर वेना केवा से कौन सा ब्लड आ रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कहाँ से? नीचे वाले हिस्से से। और सुपीरियर वेना केवा से ब्लड कहाँ से आ रहा है? ऊपर वाले जो upper part of the body है वहाँ से कौन सा ब्लड आ रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि इस ब्लड में ऑक्सीजन नहीं है। अच्छा, ये आ कहाँ रहे हैं? आ रहे हैं इंफीरियर वेना केवा से और सुपीरियर वेना केवा से, लेकिन खुल किस में रहे हैं? आर्ट्रियम में। क्यों? क्योंकि मैंने कहा था कि जो आर्ट्रियम है वो क्या करती है? ब्लड को रिसीव करती है। तो जब ऑक्सीजन वाला ब्लड आ रहा था वो भी आर्ट्रियम में आ रहा था, जब बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड आ रहा है वो भी कहाँ पे आ रहा है? आर्ट्रियम में। बस फ़र्क क्या है, देखो, जो ऑक्सीजन वाला जब ब्लड आ रहा था तो वो लेफ्ट आर्ट्रियम में आ रहा था, लेकिन जब बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड आ रहा है तो वो किस में आ रहा है? राइट आर्ट्रियम में। So simple. अब देखो उसके बाद क्या होगा, राइट आर्ट्रियम में ब्लड आया, मैं ऐसे बना देती हूँ, सुपीरियर वेना केवा से ब्लड आया, कहाँ खुला? राइट आर्ट्रियम में। इंफीरियर वेना केवा से ब्लड आया, कहाँ पे आया वो? राइट आर्ट्रियम में। अब इसके बाद जो ब्लड आएगा वो कहाँ पे आएगा? राइट वेंट्रिकल में। राइट आर्ट्रियम से ब्लड कहाँ पे आया? राइट वेंट्रिकल में। और अब क्या होगा, आपको ये दिख रहा है यहाँ पे राइट वेंट्रिकल से ब्लड वापस जाएगा, ठीक है। अब देखो एक इधर और एक इधर, इसे हम कहते हैं पल्मोनरी आर्टरी। एक इधर है पल्मोनरी आर्टरी और एक इधर है हमारी पल्मोनरी आर्टरी। राइट वेंट्रिकल से खुली हुई है, देखो पल्मोनरी आर्टरी किधर है और एक पल्मोनरी आर्टरी इधर है। अभी हमने क्या किया था, ऑक्सीजन यूज़ कर लिया था ना उस ब्लड में, अब ऑक्सीजन नहीं था, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था। तो अब उस ब्लड में ऑक्सीजन तो है नहीं, तो वापस उस ब्लड में ऑक्सीजन को मिलना होगा ना, तो इसलिए उसको कहाँ जाना पड़ेगा? लंग्स के पास। मैंने पहले ही कहा था जहाँ पे पल्मोनरी शब्द आएगा उसका मतलब उसका कहीं ना कहीं कनेक्शन किससे होगा? लंग्स से। तो अब बिना ऐसा ब्लड जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है वो कहाँ जा रहा है? लंग्स के पास। पल्मोनरी आर्टरी कहाँ जा रहा है वो? लंग्स के पास। कौन सा ब्लड है इसके अंदर? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, वो ब्लड जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है। अब वापस से क्या होगा, वापस से सेम साइकिल रिपीट होगी, जिसके अंदर हम ऑक्सीजन इनहेल करेंगे, हमारे लंग्स, जो हमारा लंग्स है उसके पास ऑक्सीजन आएगा, लंग्स उस ऑक्सीजन वाले ब्लड को किसे देगा, हार्ट को। किसके थ्रू, पल्मोनरी वेन के थ्रू। कि पल्मोनरी आर्टरी ने बिना ऑक्सीजन वाला ब्लड किसे दिया, लंग्स को दिया। लंग्स क्या करेगा, ऑक्सीजन इनहेल करके उस ब्लड में ऑक्सीजन डाल देगा और उसके बाद पल्मोनरी वेन के थ्रू वो ब्लड कहाँ पे आएगा, हमारे लेफ्ट आर्ट्रियम में। लेफ्ट आर्ट्रियम से ब्लड आएगा हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में। यहाँ से एओर्टा के थ्रू जो ब्लड है वो हमारी पूरी बॉडी में चला जाएगा, जहाँ पे हमारी बॉडी ऑक्सीजन को यूज़ कर लेगी और रेस्पिरेशन का प्रोसेस होगा, ऑक्सीजन ख़त्म हो जाएगा, जो वेस्ट प्रोडक्ट निकलेगा कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वो हमारे ब्लड में होगा। उसके बाद से जो नीचे वाला हिस्सा है, lower part of the body, यहाँ लिख दूँ, एक सेकेंड लिखती हूँ, lower part of the body से जो ब्लड आएगा उसे हम कहते हैं, किस रास्ते से आएगा, इंफीरियर वेना केवा से होते हुए lower part of the body से ब्लड आएगा, और सुपीरियर वेना केवा से होते हुए ब्लड हमारी upper part of the body से आएगा, upper part of the body कि जो ऊपर वाले हिस्सा जैसे हेड वगैरह है, यहाँ से जो ब्लड आएगा वो सुपीरियर वेना केवा से, और नीचे वाले जो हिस्सा हमारा वहाँ वो उसका ब्लड कहाँ से आएगा, इंफीरियर वेना केवा से। ठीक है, अब देखो, अब कुछ ऐसे नेम हैं जो हम इसके हार्ट के बारे में पढ़ लेते हैं, जो कि डायग्राम एग्जाम में लेबल करने को भी आते हैं और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। अभी तो आपने सिर्फ यही पढ़ा ना कि ब्लड जो हमारा हार्ट है वो ब्लड को पंप कैसे करता है, बट इसमें बहुत सारे नाम हैं, उन हमको नाम को याद होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो। ठीक है, अब वो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। इधर देखो, आपको ये एक दिख रहा होगा, एक लाइन से अंदर वाला हिस्सा जो आपको ये दिख रहा होगा, है ना, ये देखो यहाँ पे पतला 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 है, और जैसे आया है वो यहाँ पर क्या हो गया है, मोटा हो गया है। इसका एक बहुत बड़ा कारण है। देखो अभी आपने समझ लिया, अगर मैं आपको इसे पहले समझा देती ना तो इतने अच्छे से समझ में नहीं आता, लेकिन क्योंकि अभी आपने सब कुछ समझ लिया है कि कैसे हार्ट काम करता है, इसलिए अभी आपको समझना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो देखो इधर देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ वाला हिस्सा ये मोटा है, इसे हम कहते हैं मायोकार्डियम मसल। ये क्या है, एक मायोकार्डियम मसल है। देखो जहाँ पे पल्मोनरी आएगा वो लंग्स होता है, जहाँ पे कार्डियम आएगा वो हमारा हार्ट होता है। ये वो मसल्स है जो कि हार्ट के सराउंडिंग रहती है। यहाँ पे वो पतली पतली सी है और यहाँ पे वो क्या हो गई है, मोटी हो गई। कारण देखो, जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसका काम क्या होता है, अब तो बहुत आसान हो गया समझना ना। लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करता है, ऑक्सीजन वाले ब्लड को पूरी बॉडी में पहुंचाता है, यानी सबसे ज़्यादा काम कौन करता है, लेफ्ट वेंट्रिकल करता है, इसलिए इसको सपोर्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। ठीक है, इधर देखो जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है क्या करेगा, पूरे ब्लड को, ऑक्सीजन वाले ब्लड को पूरी बॉडी में पहुंचाएगा। तो हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल को सबसे ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, इसीलिए जो यहाँ पे मसल्स होती है वो सबसे ज़्यादा थिक होती है। बात समझ में आई? अब देखो सेकंड चीज़, उसके बाहर आपको एक और मेम्ब्रेन सी दिख रही होगी, है ना, इसे हम कहते हैं पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन। क्या कहते हैं इसको हम? Pericardium membrane. Pericardium membrane का काम क्या होता है? ये हमारे लंग को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। जो पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन होता है इसके बीच में एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है। पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है? फ्लूइड प्रेजेंट होता है, जिस फ्लूइड के कारण से जो हमारा हार्ट है वो शॉक से बचा रहता है। और एक काम और होता है कि हमारे लंग हार्ट को फ्रिक्शन से बचाता है। हमारे हार्ट को फ्रिक्शन से, जैसे कोई एक्सरसाइज वगैरह कर रहा है तो बोन वगैरह नज़दीक आती हैं, तो कहीं हमारे हार्ट को फ्रिक्शन ना हो जाए, जो घर्षण हो जाता है ना, उससे हमारे हार्ट को प्रिवेंट करता है पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन। जो मायोकार्डियम मसल्स है वो उसको सपोर्ट प्रोवाइड करती है, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल को सबसे ज़्यादा काम करना होता है, इसीलिए यहाँ की जो मसल्स होती है वो मोटी होती है। पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन क्या करता है? एक तरीके का हमको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, मैकेनिकल शॉक से हमको प्रिवेंट करता है, फ्रिक्शन से प्रिवेंट करता है, ये उसका function होता है। अब कुछ वॉल के बारे में पढ़ते हैं। देखो ये आपको चार चैम्बर मैंने आपको शुरू में बताया था ना, Human heart में चार चैम्बर होते हैं, चारों चैम्बर अलग अलग होते हैं। तो उन चारों चैम्बर को अलग करने के लिए वॉल होते हैं। वॉल सभी चैम्बर को एक दूसरे से अलग करते हैं। तो जो ये वॉल है, इस वॉल को हम कहते हैं मिल्ट्रल वॉल और बाइकस्पिड वॉल हम कहते हैं। दो सिर्फ नाम लर्न करना है आपको, नाम तो आपको लर्न करना ही पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो इस वॉल को हम क्या कहते हैं? मिल्ट्रल वॉल। इसको हम बाइकस्पिड वॉल भी कहते हैं। और ये जो एओर्टा वाला वॉल है इसे हम कहते हैं एओर्टिक वॉल, इसे हम सेमी लूनर वॉल भी कहते हैं। लर्न करना पड़ेगा आपको, लर्न कोई और इसका ऑप्शन नहीं है। इस वाले वॉल को मिल्ट्रल वॉल, बाइकस्पिड भी कहते हैं। और जो एओर्टा वाला वॉल है इसे हम कहते हैं एओर्टिक वॉल और सेमी ल्यूनर वॉल भी हम इसको कहते हैं। ठीक, अब देखो बार बार आएगा ये, दो चार जगह और आएगा वॉल। वॉल्व का function क्या होता है कि जो हमारा Human heart में जो ब्लड होता है, तो ब्लड को बैक फ्लो होने से जो वॉल होती है वो प्रिवेंट करती है कि कहीं ब्लड उल्टी डायरेक्शन में फ्लो ना हो जाए। इससे जो वॉल्व है वो ब्लड को प्रिवेंट करती है। अब देखो जैसे मान लो कि राइट आर्टरी में जब ब्लड आया था तो उसके बाद से ब्लड कहाँ पे आया? लेफ्ट वेंट्रिकल में। तो अब वेंट्रिकल से ब्लड को कहाँ जाना है? एओर्टा में जाना है ना। लेकिन अगर ये वॉल नहीं होगा तो ये वापस से ब्लड कहाँ पहुँच जाएगा? लेफ्ट आर्टरी में। तो ये तो दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए वॉल्व होते हैं ताकि जो ब्लड है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो पाए। तो इस वॉल को कहते हैं मिल्ट्रल और इसे कहते हैं हम एओर्टिक वॉल। अब देखो जो आपको ये वॉल दिख रही है इसे हम कहते हैं पल्मोनरी वॉल, और ये वाला वॉल मैंने लिखा नहीं है, एक सेकेंड, इसे हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। क्या कहते हैं इसे हम? Tricuspid valve. सारे वॉल का function क्या होता है? ब्लड को बैक फ्लो होने से बचाता है, ठीक है। अब देखो एक चीज़ और, जो ये हिस्सा है इसे हम कहते हैं सेप्टम, जो कि लेफ्ट वेंट्रिकल को और राइट वेंट्रिकल को एक दूसरे से सेपरेट करता है, उसे हम क्या कहते हैं? सेप्टम कहते हैं। ये भी हमारा मसल्स ही है मायोकार्डियम, बट क्योंकि यहाँ पे सेपरेशन का function कर रहा है इसलिए हमने इसका नाम क्या रख दिया है? सेप्टम। हमने नहीं, मतलब इसका नाम क्या है? सेप्टम। मुझे जहाँ तक लगता है मैंने सारे टॉपिक्स कवर कर लिए हैं, लेकिन अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई बहुत जल्द देने की कोशिश करूँगी। और ये वीडियो बहुत ज़्यादा आसान है, अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आया है तो आप दोबारा इसे वापस से करके देख सकते हो। मैं गारंटी देती हूँ कि अगर 2-3 बार देखोगे तो आपके ज़बान पर बिल्कुल रट जाएगी। सो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज का टॉपिक बहुत अच्छे समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप इसे please like, subscribe and share करना ना भूलें। That's all, bye guys.